गुड मॉर्निंग, 10 Ke Damdar Trades में आपका स्वागत है। वीरू और मैं रहेंगे अगले आधे घंटे आपके साथ और हमारा साथ देने के लिए आ, सचिन और रचना जी पिछले शो से बने हुए हैं। उनके अलावा रुचित जैन जुड़ेंगे और सोनी पटनायक। तो ये कुछ ट्रेड्स आपके लिए बिग मार्केट वॉइसेस में आज हम, क्योंकि मार्केट में इतनी वॉलेटिलिटी रही है, दो बड़े फंड मैनेजर्स को लेकर आए हैं। हमारे साथ होंगे इन्वेस्को म्यूचुअल फंड के सीआईओ taher badshah और ट्रस्ट म्यूचुअल फंड के सीआईओ मिहिर वोरा। तो आज आ, जो बिग मार्केट वॉइसेस है पूरा का पूरा फंडामेंटल का तड़का आपको फंड मैनेजर्स की तरफ से मिलेगा। एक बार ज़रा मार्केट का रुख करते हैं। निफ्टी, बैंक निफ्टी दोनों डे हाई पर, 25,100 के पार निफ्टी, 51,650 के पार बैंक निफ्टी और दोनों इंडेक्स को सपोर्ट कर रहा है इस समय एचडीएफसी बैंक। आज का अब तक का stock of the morning day high पर स्टॉक इस समय करीब करीब 1.3% ऊपर, 20 डे मार्केट काफ़ी करीब उसको स्ट्राइक करता हुआ स्टॉक। उसके अलावा विप्रो, टेक महिंद्रा, तो कुछ सेलेक्ट IT pockets में अच्छी स्ट्रेंथ है। श्रीराम फाइनेंस ये इस समय अच्छा कर रहा है। और अगर स्टॉक्स जो नीचे उनकी बात की जाए तो मारुति सुजुकी। जहाँ तक बात आउटसाइड द इंडेक्स के स्टॉक्स की है, आज का accident of the day clearly DMart यानी कि एवेन्यू सुपरमार्ट। खराब नंबर और ख़राब कमेंट्री के बाद स्टॉक में करीब करीब अब यहाँ पर 8% की करीब की गिरावट है। लेकिन अगर आप एफ एन ओ स्टॉक्स देखेंगे तो सबसे ऊपर आपको दिखाई देगा इस समय इप्का लैब्स, करीब करीब 3% ऊपर इप्का लैब्स, ओबेरॉय realty सचिन के व्यक्ति 2.5% ऊपर, और उसके अलावा कुछ मेटल स्टॉक्स जैसे कि नैल्को और कुछ ऑयल मार्केटिंग कंपनी अच्छा कर रही हैं। नीचे क्या है, बंधन बैंक बैन से बाहर आया, टाटा केमिकल्स बैन से बाहर आया, बिरला सॉफ्ट बैन से बाहर आया। तीनों स्टॉक्स जो बैन से बाहर आए डे लो पर इस समय आपको ट्रेड करते हुए दिखाई देंगे। उसके अलावा आईजीएल, आईजीएल में इस समय थोड़ी सी गिरावट और कोलगेट, कोलगेट में करीब करीब 2% की गिरावट। वीरू?
अनुज, एक व्यू लूँ आपसे मैं। HDFC bank finally above 20 day exponential moving average 1679 वाला, क्या ये एक मेजर थ्रस्ट प्रोवाइडर होगा?
हाँ, होप सो। काफ़ी। लेकिन एक चीज़ है वीरू, एचडीएफसी बैंक ने एक जो डबल टॉप बनाया था उसके बाद डबल बॉटम भी बनाया। एटलीस्ट इस चीज़ की कंफर्मेशन मिल गई है एचडीएफसी बैंक पर। लेकिन एचडीएफसी बैंक पर मैं एक चीज़ कहूँगा, अभी भी ये स्टॉक जो है ना, ना तो 1800 से ऊपर जाने के ट्रिगर हैं इसमें और ना ही इस स्टॉक में साढ़े पंद्रह सौ, सोलह सौ के नीचे की गिरावट है। ये बेसिकली अभी एक, एक रेंज में आ गया है। आ, ये देखिए आपने कितना टाइम इसने 1600 के आसपास स्पेंड किया था। उससे पहले एक बार 52 वीक लो, फिर 52 वीक हाई, उसके बाद 1600 पर इसने टाइम स्पेंड किया, उसके बाद वापस एक करेक्शन मतलब एक हाई निकालने की कोशिश की, नहीं निकाल पाया, फिर लोअर लेवल पर फिर 1600 पर आकर थोड़ा टाइम स्पेंड किया और अब वापस तो एक रेंज बन गई है यहाँ पे 1600 अपसाइड पर, 1800 सॉरी डाउन साइड पर, 1800 अपसाइड पर, तो 1700 के आसपास इक्विलिब्रियम है। हाँ, आज 20 डे में क्रॉस कर दिया और उसके ऊपर अगर आप बंद हो गए, बंद होना ज़रूरी है, तब शायद एक फ्रेश व्यू लिया जा सकता है इसके ऊपर। वीरू।
हम्म ओके, चलिए व्यू मिल लिया मैंने यहाँ पे अनुज का। अब एक काम करते हैं, यहाँ पर कॉल्स यहाँ पर ले लेते हैं सारी। रुचित गुड मॉर्निंग, आपके दो trades।
Virendra ji, very good morning to everyone. दो स्टॉक्स है जिसमें से पहला स्टॉक तो बैंकिंग स्पेस में से ही रहेगा, क्योंकि आज एक अच्छा रिलेटिव आउट परफॉर्मेंस हम प्राइवेट सेक्टर बैंक्स में अब तक देख रहे हैं। फेडरल बैंक है जहाँ पे खरीदारी की सलाह रहेगी। रिसेंटली एक करेक्टिव फेज के थ्रू ये स्टॉक गया है, बट ये करेक्शन में स्टॉक ने अपने हंड्रेड डे मार्क के सपोर्ट्स ब्रेक नहीं किया और इनफैक्ट उसके आसपास एक अच्छा सपोर्ट बेस बना के फिर से अपमूव के रिजम्पशन के साइंस दे रहा है। 187 के स्टॉप लॉस के साथ खरीदारी करें 200 के अराउंड के टारगेट्स के लिए। और सेकंड पिक पीएफसी में रहेगी, पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन, जहाँ पे करेक्शन के बाद पिछले हफ्ते एक बुलिश एंगल्फिंग का पैटर्न डेली चार्ट्स पे बना था, उसके बाद फॉलो अप मूव भी स्ट्रॉन्ग है, तो यहाँ पे भी हमें लग रहा है कि बॉटम आउट हो चुका है ये पैटर्न के हिसाब से। पीएफसी में 462 के स्टॉप लॉस के साथ खरीदारी की सलाह है 500 से 505 के टारगेट जोन के लिए।
ओके, सोनी के पास चलते हैं। सोनी गुड मॉर्निंग। सोनी, आपकी ट्रेड्स इस समय की?
जी गुड मॉर्निंग एवरीवन। अनुज जी, मेरा यहाँ पे पहला पिक रहेगा बाई साइड में कोल इंडिया पे। फ्यूचर्स में खरीदारी करने की सलाह रहेगी। 500 का रेट चल रहा है, यहाँ पे बाई कर सकते हैं। 492 का यहाँ पे स्टॉप लॉस रहेगा। पहला टारगेट है 515, दूसरा टारगेट रहेगा 522 का। एक अच्छा 20 ईएमए हर्डल को क्रॉस करते हुए नजर आ रहा है। यहाँ पे कॉल पे ओपन इंटरेस्ट अनवाइंड होते हुए हायर स्ट्राइक्स पे भी नजर आ रहे हैं, यानी कि राइटर्स एग्जिट हो रहे हैं। सो एक बुलिश व्यू यहाँ पे बन रहा है। दूसरा बाय यहाँ पे रहेगा हीरो मोटर्स पे, जहाँ पे हम एक अच्छा सा रिवर्सल पैटर्न देख सकते हैं। हीरो मोटर्स मुझे लगता है यहाँ पे 5500 के अच्छे सपोर्ट को पकड़ते हुए एक अच्छा रिवर्सल दिखा रहा है। सो फ्यूचर्स में खरीदारी करने की सलाह रहेगी। 5570, 5575 इस रेट पे बाई कर सकते हैं। 5510 फ्यूचर्स में स्टॉप लॉस लगाइए, टारगेट यहाँ पे रहेगा 5700।
ओके, आपके दो ट्रेड्स हो गए यहाँ पे। रचना जी आपके दो ट्रेड्स दस बजे के।
दस बजे के दो ट्रेड्स में एक मैं एफएनओ सुपरस्टार को रिपीट करना चाहूंगी, which is HDFC bank. यहाँ पे मोमेंटम में इंक्रीमेंट आया है तब से लेके अभी तक, और ये काउंटर अब मुझे 1700 की तरफ जाता हुआ नजर आ रहा है। तो शॉर्ट टर्म प्लेयर्स के लिए यहाँ पे डेफिनेटली अपॉर्चुनिटी है और वो लोग अपना एसएल जो है 1674 पे लगा के इसको लॉन्ग कर सकते हैं। 1674 का एसएल एंड 1700 का टारगेट। और दूसरा स्टॉक जो मैं देना चाहूंगी that will be Kotak Mahindra bank. Kotak Mahindra bank में भी अच्छा मोमेंटम है और यहाँ पे अगर ये काउंटर 1895 को फ्यूचर्स पे होल्ड करेगा तो अपसाइड पे ये जा सकता है 1930 की तरफ।
ए, अब सचिन के पास चलते हैं। सचिन, आपकी इस समय की फ्रेश कॉल्स?
अनुज जी, एक तो स्टॉक रिपीट हो रहा है यहाँ पर, मुझे भी लग रहा है कोटक महिंद्रा बैंक में जिस तरीके से एक टर्न अराउंड हुआ है एंड मंथली हुआ एक क्लस्टर you know अभी ब्रेक हुआ है मिड ऑफ द मंथ में, तो मुझे लग रहा है काफी शिफ्ट यहाँ पर नजर आएंगे एंड uh, ये रैली मुझे लग रहा है 1980 तक एक्सटेंड होनी चाहिए, तो एक कॉन्फिडेंट बेस uh, से एक uh, काफी शार्प टर्न अराउंड हुआ है, तो मोमेंटम भी काफी शानदार है। 1886 के फ्रेश स्टॉप लॉस के साथ अभी भी यहाँ पर मोमेंटम चेज करने की सलाह होगी 1980 के टारगेट के लिए।
एंड जो सेकंड पॉकेट ऑफ स्ट्रेंथ है, मुझे लग रहा है आज काफी अच्छा मोमेंटम मिला है सारे रियल एस्टेट स्टॉक्स में। एंड वहां पर गोदरेज प्रॉपर्टीज में भी जिस तरीके से एक क्लस्टर सपोर्ट बनाया है 3000 3050 के आसपास, क्लस्टर ऑफ मूविंग एवरेजेस से एक ब्रेकआउट हुआ है, तो मुझे लग रहा है यहाँ पर भी जो मोमेंटम नजर आ रहा है वो काफी ड्यूरेबल होगा। 3180 के लक्ष्य के लिए अभी भी यहाँ पर फ्रेश लॉन्ग्स चेस करने की सलाह होगी। स्टॉप लॉस आपको लगभग अराउंड 3026 पे लगाना है and fresh long positions add करनी है गोदरेज प्रॉपर्टीज के फ्यूचर्स में।
Okay, meanwhile markets at day है पच्चीस एक सौ अट्ठाईस। अच्छा, एक बार टाइटन लिखा है ये स्क्रीन पे। टाइटन मेरे ख्याल से आज थी चंदन जी की कॉल। मैं कल ऐसे ही नोएडा में शाम को कल गया था तो टाइटन के शोरूम में के सामने वहाँ पे रतन टाटा जी का श्रद्धांजलि संदेश लिखा हुआ था और आज पैंतीस रुपये। लेकिन मैं अल्टीमेटली आ रहा हूँ एक ऐसे स्टॉक पे जो अनुज ने सुबह आज रिकमेंड किया था। Anuj, Trent eight three zero seven all time high. अच्छा, इस समूह को नई लीडरशिप अनुज, जिसको हम डिस्कस भी कर रहे थे शुक्रवार को, ये ट्रेंट की ट्रेजेक्टरी बन क्या रही है अब, जिसके ग्रिप में चलाता जाए अब?
हम्म। बिल्कुल, देखिए, हाँ देखिए वीरू, ट्रेंट को लेने का आज जो एक लॉजिक था वो ये था कि अगर आप रिटेल में ही इन्वेस्ट कर रहे हैं और रिटेल में ही, हालांकि चौक एंड चीज़ है, लेकिन रिटेल में ही अगर बड़े स्टॉक्स की बात की जाए तो दो बड़े स्टॉक्स हैं इस देश में, एक है आपका डी मार्ट और दूसरा है आपका ट्रेंट।
हम्म।
तो अगर आप डी मार्ट में अगर आपका एक थीसिस लग रहा है कि नहीं खराब हो रहा है, तो एटलीस्ट एक कंपनी जहां थीसिस ना सिर्फ इंटैक्ट बल्कि और स्ट्रांग हो रहा है वो है ट्रेंट।
हम्म।
इसकी वजह से और मोमेंटम यहाँ पर काफ़ी स्ट्रांग था, ये एक कारण था, इस वजह से इस पर बात हुई थी।
हम्म। हम्म।
खैर ये स्टॉक काफ़ी महंगा है, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। लेकिन वीरू अब एक काम करते हैं, आ, आगे बढ़ते हैं। हमारे साथ आज दो खास मेहमान जुड़ने वाले हैं, तो पहले इन्वेस्को म्यूचुअल फंड के सीआईओ taher badshah को जोड़ लेते हैं, उनसे बात करेंगे। ताहिर जी गुड मॉर्निंग। ताहिर जी, पहले तो ये जो हम अभी बात कर रहे थे आ, रिटेल, रिटेल स्पेस में जिस तरीके के मूव बने हैं पिछले कुछ समय में, कहाँ टाइट ये आपका ट्रेंट में एक वन वे री रेटिंग हुई है, कहाँ आपका डीमार्ट में इतनी मैसिव डिक्लाइन आई है, दूसरी तरफ जोमेटो जैसे स्टॉक्स हैं जो भी अब थोड़ा सा एक ऑलमोस्ट इस कैटेगरी में आ गए हैं स्टॉक्स। टाइटन हालांकि कम्प्लीटली अलग है लेकिन वहाँ पर काफ़ी मूव्स हैं। यहाँ पर अब एक पोर्टफोलियो इन्वेस्टर की अप्रोच क्या होनी चाहिए?
अ, नहीं देखिए, रिटेल में भी मतलब आ, आ, आपने जो दो तीन नाम अ, अ, जो आपने अ, बताए उनमें भी मतलब अलग-अलग बिजनेस मॉडल्स है, अलग-अलग ड्राइवर्स है और अलग-अलग लीवर्स है ग्रोथ के, तो उनको वो डायरेक्टली तुलना करना एक्चुअली मुश्किल हो जाता है। बट मैं आपकी बात समझ रहा हूँ कि basically all these three are plays on the retail market. लेकिन जहाँ तक पिछले दो तीन साल या दो, दो साल का एटलीस्ट मार्केट का रुख रहा है, इन सब चीज़ों में रिटेल जनरली थोड़ा डिफिकल्ट रहा है एज अ स्पेस। और अ, आप ज्वेलरी रिटेल की बात करें तो उसमें हमें ये जानना ज़रूरी है कि एक्चुअली इसमें एक अ, नेचुरल टेलविंड होता है जो गोल्ड प्राइसेस के समान में आपको मिलता है, तो उसके लिए डायनामिक्स थोड़े बहुत अलग हो जाते हैं। तो आई थिंक ज्वेलर्स को अगर हम साइड पे रखें या उसको अलग से देखें तो फिर if you come to the core retail, जहाँ पे अपैरल रिटेलर्स हो या ग्रोसरी रिटेल है, वहाँ पे it is not been a smooth ride और एग्जीक्यूशन पे बहुत सारा एक्चुअली डिपेंडेंस रहा है। जहाँ जहाँ एग्जीक्यूशन स्ट्रॉन्ग रहा है वहाँ वहाँ मार्केट ने डिस्प्रोपोर्शनली रिवॉर्ड रिवॉर्ड दिया है और ये इसेंशियली कहानी रही अब अब तक की। And I think that is where market will be focused on कि जहाँ जहाँ एग्जीक्यूशन अगर स्ट्रॉन्ग आते जाता है और मार्केट अपॉर्चुनिटी राइट तरीके से अगर मैनेजमेंट एस्टिमेट कर लेता है और उसके समान काम करता है, तो I think they will they will always be able to kind of grow better than the या जगह बन जाएगी आपके लिए to be able to grow faster than the industry. So I think there are some players who are managing that और कुछ ऐसे हैं जो वहाँ पे मतलब थोड़ी बहुत uh, उन्हें दिक्कत आ रही है, but things can change over a period of time. So we will have to उस तरीके से देखना पड़ेगा कि जहाँ जहाँ एग्जीक्यूशन स्ट्रॉन्ग है और जहाँ जहाँ अपॉर्चुनिटी साइज बड़ी है वहाँ पे हमें we will have to probably place more focus, more attention compared to the others.
दूसरा जो मेन टॉपिक है मार्केट को जिसने काफ़ी समय से तंग किया है वो है लार्ज प्राइवेट बैंक्स, चाहे एच डी एफ सी बैंक हो, कोटक हो, आई सी आई सी आई बैंक हो, हायर लेवल पर क्लियरली यहाँ पर शायद एक एफ आई सेलिंग का इम्पैक्ट है या जो भी है, ये पॉकेट क्या अभी भी मार्केट के लिए थोड़ा सरदर्दी रहेगी या यहाँ पर अब मौके हैं?
तो देखिए मौके है यहाँ पे और काफ़ी समय से हमें हम देख रहे हैं कि मतलब ये एक वैल्यू स्पेस में आके आ, आ, आ चुके हैं एंड यही एक एज ऑफ नाउ एक ऐसी पॉकेट ऑफ द मार्केट है जहाँ हम आ, ये कॉन्फिडेंस से कह सकते हैं कि वहाँ पे चीपनेस है या वैल्यू है। आ, लेकिन ऑब्वियसली ये ऐसी सेगमेंट है जहाँ पे मतलब रिटर्न एक्सपेक्टेशंस आप बहुत ज़्यादा नहीं रख सकते। हालांकि मतलब बारह से पंद्रह परसेंट की बुक की कंपाउंडिंग ज़रूर हो सकती है यहाँ पे, और कुछ अगर ऐसी कंपनीज है जहाँ पे वैल्यूएशन उनके lower end of the valuation band पे है आ, या ऐसे कुछ बैंक्स है, तो मुझे लगता है कि वो उधर शायद बुक वैल्यू कंपाउंडिंग से ज़्यादा रिटर्न आपको स्टॉक प्राइस में नज़र आ सकते हैं। सो आई थिंक ये एक वैल्यू अप्रोच यहाँ पे हम काफ़ी समय से लेते आ रहे हैं और वैल्यू की यही खासियत होती है कि उसमें पेशेंस रखना ज़रूरी हो जाता है। So I think we are keeping the necessary level of patience. मुझे लगता है कि साइकिल या यहाँ पे मतलब लीवर्स, पॉजिटिव लीवर्स इस आ, इस सेगमेंट में शायद इंटरेस्ट रेट्स के कर्व कुछ चेंज होते हुए आ सकते हैं। इनिशियल फेज में शायद ये प्रॉफिटेबिलिटी या मार्जिन्स के लिए थोड़े बहुत डिसएडवांटेजेस हो सकता है, लेकिन आ, हम जानते हैं कि पिछले एक डेढ़ साल में ज़्यादा प्रॉब्लम कॉस्ट ऑफ डिपॉजिट्स की रही है, सिस्टम में डिपॉजिट्स की किल्लत रही है और कॉस्ट वहाँ पे ज़्यादा रही है, आ, उस हिसाब से मार्जिन की कंप्रेशन ज़्यादा रही है। तो मुझे लगता है कि द सेकंड फेज जहाँ we start seeing some better liquidity in any case दिख रही है और कॉस्ट भी अगर कॉस्ट ऑफ फंड्स भी अगर हम मॉडरेट होते हुए देखें तो शायद that can act as a possible you know positive trigger which may lift valuations over a period of time. तो I think value proposition है यहाँ पे and we should think of it as such.
Okay Taher, good morning, Viren this side from Delhi studio. अभी इस अर्निंग सीजन की जो शुरुआत हुई, टीसीएस ने जिस प्रकार के नंबर्स दिए, uh, या फिर एक और चीज़ है, मैं यूएस में बैंक्स के नंबर्स जिस प्रकार की उम्मीदें हैं इस बार, आप आईटी पे क्या व्यू लेके चल रहे हैं? मैं ये प्रश्न इसलिए कर रहा हूँ ताहिर क्योंकि दो चीज़ें हैं आईटी में। आईटी चल भी बहुत चुका है, लास्ट तीन महीने डोमिनेट किए इसने, बट अगर आप हिस्टोरिकल हाई से निफ्टी के कंपेयर करें तो अभी भी बहुत स्टिल डिफरेंस परसिस्ट करता है। आईटी पे क्या व्यू ले रहे हैं आप?
अच्छा वीरू जी, अगर हम सिर्फ आईटी सर्विसेज की बात करें तो फिर थोड़ा आई एग्री विथ यू कि मतलब यहाँ पे वैसे न केवल हमने मार्केट का एक मूव दिखा है और शायद टीसीएस के अगर हम नतीजे यू नो उसको अगर फॉर अ मोमेंट हाँ हम उसको इग्नोर भी करें क्योंकि बहुत सारे इंडस्ट्री के और रिजल्ट्स आना बाकी है तो हम उस प्रकार से ट्रेंड बना नहीं सकते अब तक। लेकिन आई थिंक इन जनरल मतलब यहाँ पे ग्रोथ की ट्रेजेक्टरी इतनी ज़्यादा लिफ्ट नहीं होगी वो हमें भी पता है। मतलब we we know that ये अगर पाँच सात परसेंट की ग्रोथ पिछले एक दो साल रही है तो शायद ये पाँच सात परसेंट वाला दस बारह परसेंट हो सकता है, ये पंद्रह बीस परसेंट वाली ग्रोथ स्टोरी इमीडिएटली नहीं बन सकती है। बट आई थिंक यहाँ पे जिस तरीके से वैल्यूएशंस की मूवमेंट आती है वो ज़्यादातर वो इंक्रीमेंटल ग्रोथ के डेल्टा को देख के ही आती है। तो आई थिंक एफ वाई ट्वेंटी सिक्स के बेसिस पे शायद ये कुछ स्टॉक्स ऑलरेडी जैसे आपने कहा मूव दिखा चुके हैं और शायद प्राइसिंग में है, वैल्यूएशन में उनको रिफ्लेक्ट हो रहा है। लेकिन आई थिंक दिस साइकिल अगर ट्वेंटी सेवन भी अगर कॉन्फिडेंस आता है कि over a period of time AI related जो बेनिफिट्स है uh, वो भी शायद अक्रू होने लग जाए कंपनीज के लिए एंड uh, जो डील फ्लोज की मोमेंटम हमने पिछले uh, चार क्वार्टर से देखी है वो भी अगर सस्टेन होती है तो I think over a period of time और थोड़ा ग्रोथ की मोमेंटम या स्टॉक्स में और थोड़े री रेटिंग की पॉसिबिलिटी बन सकती है। बट आई थिंक जहाँ तक हमारा हमारा फोकस है, I think we are now thinking about technology and not just IT services. अब तक के लिए, अब तक के लिए हमारे पास from an India standpoint generally global tech companies ही एक ऑप्शन रहा है एंड अभी भी है, मतलब that is still a large part of the overall opportunity set. लेकिन टेक्नोलॉजी अडॉप्शन बहुत सारी अलग-अलग चीज़ों में हो रहा है, consumer fintech, financial fintech, financial tech, also हम अगर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बात करें तो अलग-अलग तरीके से मतलब टेक्नोलॉजी की बेनिफिट उसमें उभर के आ रही है। It is extending to other.
sectors also such as industrials, जहाँ पे एक टेक का प्रभाव इम्पोर्टेंट हो सकता है, for example in power, power transmission in particular. तो इस तरीके से हमें चॉइस नहीं है, लेकिन हम टेक्नोलॉजी को और थोड़ा एक वाइडर बास्केट के फॉर्म में हम अब uh, हमें देखना पड़ेगा, and that is how we will have to build the opportunity set for ourselves.
हम्म, अच्छा ताहिर, कुछ इंटरेस्टिंग पॉइंट्स थे, लेवल्स थे, उस पर बात मैं जरूर करना चाहूँगा। कैपिटल गुड्स इस वक्त थोड़ा सा जिसे कहते हैं ना, I mean बिल्कुल एक चैलेंजिंग फेज में है। ई बी बी सीमेंस बहुत स्ट्रॉन्ग मूव जनरेट कर रहे हैं। एल एन टी में काफ़ी सेलिंग हुई लास्ट एक महीने में, almost technically to around 200 day exponential average. Capital goods पे आप लोग क्या सेंस ले रहे हैं और एल एन टी इस पॉइंट पे या फिर कैपिटल गुड्स इस पॉइंट पे आपको किस तरीके से प्लेस लग रहे हैं?
तो uh, कुछ समय से वीरू जी हम uh, मैं कहूँगा almost since beginning of this fiscal year April से करीब करीब हमने मतलब इंडस्ट्रियल्स पे थोड़ा हमारा रुझान हमने थोड़ा कम करने की कोशिश की है। वेटेज जो जो वहाँ पे है वहाँ पे थोड़ा हमने हल्का होने की कोशिश की है और बहुत ज़्यादा ओवरवेट पोजीशन हम लेके चल रहे थे, करीब करीब 500 से 700 बेसिस पॉइंट का ओवरवेट स्टैंड था हमारा बहुत सारे पोर्टफोलियोज में, उसको हमने कुछ हद तक मॉडरेट किया है। आ, आ, मैं ये नहीं कहूँगा कि हमने इंडस्ट्रियल स्पेस को बहुत इग्नोर किया है या उसमें बहुत ज़्यादा हमने कटौती की है, लेकिन क्लियरली हमने थोड़ा बहुत उसमें मॉडरेट करने की ज़रूरत ज़रूर देखी है, स्पेशली गिवन द मूवमेंट जो हमने स्टॉक्स में देखा है, इंडिविजुअल सेक्टर्स और सेगमेंट्स में देखा है, चाहे वो रेलवेज हो या डिफेंस हो या जनरल इंजीनियरिंग इंडस्ट्रियल कंपनीज हो। आ, लेकिन ये फिर भी एक अब भी एक पोर्टफोलियोज का एक कोर हिस्सा है और वहाँ पे अर्निंग्स की visibility as of now relatively better है। इनमें हम सब जानते हैं कि दो इन्फ्लुएंसर्स है ये सेक्टर में, one is the order flow और दूसरा है order execution. And I think order flow की हम अगर बात करें और ऑर्डर बुक्स की अगर बात करें तो हमें इतनी ज़्यादा हमें दिक्कत नहीं है या कंफर्ट डिस्कम्फर्ट नहीं है, लेकिन एग्जीक्यूशन ऑब्वियसली ये सेक्टर की चैलेंजिंग है। इसका ये ये बिजनेस ही ऐसा है जहाँ पे you may not see, you not be able to see linear growth. तो I think जहाँ तक मेरी समझ है, मुझे लगता है कि ये सेक्टर में आगे जाके there will be differentiation. पिछले एक डेढ़ साल में जो हमने देखा है इज, जैसे कहते हैं कि you know rising tide lifts all yachts, वैसे वाली बात हो गई है जहाँ पे almost all companies without exception have have performed well. लेकिन आने वाले दिनों में, आने वाले क्वार्टर्स में execution will matter a lot, markets will demand growth और ग्रोथ के जो नंबर्स और आंकड़े जो एस्टिमेट्स है उन पे ज़्यादा डिमांड होगी और इस तरीके से there will now be a differentiation. हो सकता है कि ये सेक्टर में कुछ सेक्टर्स, कुछ सब सेक्टर्स ज़्यादा अच्छे करें कंपेयर टू द अदर्स, कुछ stocks depending upon once again execution ज़्यादा आपको आउट परफॉर्मेंस दे सकते हैं compare to some of the others. So I think कुछ ऐसे पॉकेट्स हैं, न केवल इंडस्ट्रियल्स में कहूँगा, कुछ और भी जो out performing segments of the market रही है वहाँ पे डिफरेंशिएशन अब uh, एक इम्पोर्टेंट हिस्सा बन जाएगा एंड टू दैट एक्सटेंट आप स्टॉक सिलेक्शन पे आपको ज़्यादा फोकस और ध्यान करना पड़ेगा।
सिलेक्शन पे ज़्यादा ध्यान देना होगा, ये बिल्कुल एक क्लियर कट अप्रोच है। एक आखिरी सवाल, China Factor Market के लिए कितना इंपॉर्टेंट होगा? आ, मैं सिर्फ मेटल्स के पर्सपेक्टिव से नहीं पूछ रहा हूँ, लेकिन कंसिडरिंग कि पिछले हफ्ते दस दिन में काफ़ी लोगों ने कहा है कि भारत से पैसा निकल कर शायद चीन में जा रहा है और एफ आई एस की काफ़ी अग्रेसिव सेलिंग हो रही है इंडिया में, क्या वो कंटिन्यू करेगी?
सोनू जी, जहाँ तक मेरी यहाँ पे अंडरस्टैंडिंग है, देखिए हमने ये फिनोमिनन करीब ट्वेंटी ट्वेंटी टू के एंड में भी हमने जब देखा था कि India was relatively more expensive compare to China और चाइना में एक अनलॉक लॉकडाउन से निकलने का एक जो अपॉर्चुनिटी था वो 2023 में आने की शक्यता थी। ऑलरेडी इंडिया में वो बात हो चुकी थी, प्ले आउट हो चुकी थी। So I think we saw investor movement away from India into China and लेकिन China unfortunately as an economy could not deliver and बहुत ही कम समय में हम जानते हैं कि करीब छह महीने में या less than that investor attention reversed और वापस हमने इंडिया की तरफ पॉजिटिव रुझान देखा था। uh, अब इस बार भी कुछ ऐसे ही होने जा रहा है, लेकिन एक ही मेन डिफरेंस इस बार ये है कि obviously it is now supported by stimulus and government, Chinese government is now committed not only to stimulate the economy but also एक तरीके से मतलब इक्विटी मार्केट्स को वहाँ पे uh, एक सपोर्ट देने की कोशिश डेफिनेटली uh, की जा रही हो, ऐसा ऐसे ऐसे हम uh, अंदाजा लगा सकते हैं। So I think this time around it will not be a very quick in and out by the by foreigners, foreign investors जो वहाँ अभी एक अपॉर्चुनिटी के रूप में उसे उस मार्केट को एक्सप्लोर कर रहे हैं, they will somewhat be persistent with it. तो मेरा ये मानना रहेगा कि uh, जो ये शिफ्ट ऑफ फ्लोज हो रहा है फ्रॉम इंडिया टू चाइना या from other emerging markets to China might continue for somewhat longer compared to what uh, uh, happened the last time. Uh, लेकिन ऑब्वियसली हम ये भी जानते हैं कि चाइना में there are some of those structural challenges and कहीं ना कहीं जाके you know this trade is not going to be a very long lasting trade. It might be definitely uh, something which uh, will be used as an arbitrage uh, for the near future. Maybe a year or so we could see this uh, continue.
hmm.
And uh, after that वापस हम एक स्ट्रक्चरल फॉर्म में अगर इंडिया तब तक uh, कुछ अगर हद तक रिलेटिवली लेस एक्सपेंसिव दिखाई देता है तो I think investor attention should come back to India.
हम्म। hmm. All right Tahir ji, बहुत बहुत शुक्रिया। इस अच्छे नोट पर इस कॉन्वर्सेशन को यहाँ समाप्त करेंगे।
Thank you very much.
आ, और अब हमारे साथ ट्रस्ट म्यूचुअल फंड के सीआईओ मिहिर वोरा जुड़े हैं। मिहिर वोरा जी फंड मैनेजमेंट में तीन दशक के करीब का अनुभव रखते हैं और equity, mutual fund, insurance, sovereign fund, काफ़ी टॉपिक्स पे इनकी नॉलेज है। मिहिर इससे पहले Max Life Insurance, A B Sun Life mutual fund और एच एस बी सी जैसे म्यूचुअल फंड जैसे इंस्टीट्यूट्स में भी काम कर चुके हैं। उनसे समझते हैं कि इस समय मार्केट में क्या व्यू बन रहा है। मिहिर जी, गुड मॉर्निंग।
क्या व्यू रखें मार्केट पर? एक क्या लग रहा है कि फाइनली मार्केट एक टाइम और प्राइस करेक्शन के थ्रू जा रहा है जो काफ़ी समय से हमने नहीं देखा था?
Good morning Anuj. Market तो वैसे देखें तो काफी close to the all time highs ही है, दो चार परसेंट यहाँ वहाँ है, तो ऐसी कोई बड़ी करेक्शन तो हुई नहीं है। बट I think जो अंडरलाइंग जो हमारा प्रीमाइस है कि India will be the fastest growing large economy in the world, I think वो तो उसका तो कोई चैलेंज uh, नहीं है अभी। एंड uh, हम चाइना की बात कर रहे हैं एंड नो चाइना स्टिमुलस की बात कर रहे हैं, बट बिग पिक्चर देखें तो 25 साल से पैसा बना नहीं है लोगों का चाइना में, तो अब अब, अब ऐसा क्या हो जाएगा कि चाइना में हम पैसा बनाएंगे इन द लॉन्ग टर्म। तो मुझे ये चाइना वाली थ्रेट तो बिल्कुल लग नहीं रही है। तो stand alone we are growing well, commodity prices खास करके जो ऑयल है वो बिनाइन है, तो which is good for India. And F I I flows वैसे पिछले दो महीने में, एक महीने में हमने देखा है आउटफ्लोज रहे हैं, लेकिन उसके पहले अगर मई से लेके सितंबर में देखें तो बहुत बड़े इनफ्लोज भी आए थे, तो वो भी कोई ऐसा कोई स्ट्रक्चरल स्टोरी नहीं है कि एफ I S जाके बेच रहे हैं। तो सिचुएशन ठीक है, domestic flows, domestic retail sentiment बहुत ही पॉजिटिव है। हम लोग अभी रोड शो पे हैं और फीडबैक तो ग्राउंड से ठीक ही आ रहा है कि you know ऐसी कोई कंसर्न है नहीं। इनफैक्ट बाय ऑन डिप्स वाला ही माहौल चल रहा है अभी भी।
थोड़ा माहौल चल रहा है। एक बार बैंक निफ्टी देखते हैं, क्योंकि बैंक निफ्टी अब कोशिश कर रहा है वापस डे हाई निकालने के लिए। एचडीएफसी बैंक और कोटक दोनों वापस अब एक रैली दिखाते हुए, अगर ये आज डे हाई निकला तो शायद एक ट्रेंड डे बैंक निफ्टी पर बन जाए। 500 पॉइंट ऊपर है बैंक निफ्टी इस समय, इक्यावन सात सौ के करीब। मेरे जी बैंक्स, लार्ज प्राइवेट बैंक्स जो मार्केट की एक बड़ी दिक्कत रही है, क्या आपने पिछले तीन चार महीने में ऐड किया इनको पोर्टफोलियो में?
बैंक्स वैसे देखें तो एक वैल्यू पॉकेट बन रहा है फ्रैंकली स्पीकिंग, क्योंकि काफी टाइम से अंडर परफॉर्म किया है खास करके प्राइवेट सेक्टर बैंक्स, तो एक सर्टनली वर्थ कंसिडरेशन वाले जोन में है। हमने ऐसा कोई ज्यादा एक्सपोजर बढ़ाया नहीं है। हम फाइनेंशियल्स को दो, दो पार्ट में बांटते हैं, एक लेंडर्स और एक नॉन लेंडर्स। तो एज ऑफ now हमारा जो पॉजिटिव चांस है वो नॉन लेंडर्स में है, क्योंकि लेंडिंग में हम देख रहे हैं कि क्रेडिट ग्रोथ का जो है वो थोड़ा स्लो डाउन हो रहा है, मार्जिन के प्रेशर है क्योंकि आरबीआई ने काफी टाइम से रेट टाइट रखे थे, तो वो सब देख के थोड़े अंडर अंडरवेट स्टैंड हम लेंडर्स पे हैं। नॉन लेंडर्स में जिसमें आ जाता है wealth management, capital management, capital markets, broking, insurance, उस तरह के जो, जो प्लेज हैं उसमें हमें ज्यादा ट्रैक्शन दिख रही है, तो हम नॉन लेंडर्स पे ज्यादा पॉजिटिव हैं एज ऑफ now.
Okay, अच्छा मिहिर जी नमस्कार, वीरेंद्र बोल रहा हूँ। ये जो प्राइस डैमेज बीते तीन महीने में पीएसयूज में हुआ था, अब उसमें आप रेलवेज को इंक्लूड कर लीजिए, आप उसमें डिफेंस को इंक्लूड कर लीजिए या फिर बैंक्स को इंक्लूड कर लीजिए। आप अब मैं उसमें ओ एम सीज नहीं ले रहा हूँ, मैं उसमें पेट्रोलियम कंपनियाँ नहीं ले रहा हूँ, क्योंकि उसके, उसके पीछे जो कमोडिटी खड़ी है वो दूसरी समथिंग डिफरेंट, बट बाकी बैंक्स हो या फिर आ, आपके रेलवेज हो या फिर डिफेंस, इसमें आप लोगों ने कुछ फोकस किया है लोअर लेवल्स पे?
हमने ऊपर में प्रॉफिट बुकिंग किया था, हमारा बहुत ज्यादा एक्सपोजर था इंडस्ट्रियल्स में, खास और डिफेंस, डिफेंस, रेलवेज, ये सब सेगमेंट, पावर वगैरह जो थे उसमें, उसमें हमने करीबन जुलाई अगस्त में प्रॉफिट बुकिंग किया है। और स्ट्रक्चरल व्यू अभी भी बहुत ही पॉजिटिव है। मैं कहूँगा आपने जो दो सेगमेंट की बात की, डिफेंस और रेलवेज, उसमें मैं कहूँगा डिफेंस पे हमें ज्यादा लॉन्ग टर्म विजिबिलिटी दिख रही है, रेलवेज में भी दिख रही है, लेकिन नेक्स्ट चार पाँच साल के। डिफेंस तो मुझे लग रहा है कि दस पंद्रह, दस बीस साल की स्टोरी हो सकती है। तो डिफेंस इज वन सेक्टर जहां पे हमने प्रॉफिट बुकिंग किया था, but we would definitely look to add at some point in time. And in general मैं कहूँगा कि जो फिजिकल एसेट क्रिएशन की थीम है, जिसमें इंफ्रास्ट्रक्चर, रियल एस्टेट और मैन्युफैक्चरिंग वाली थीम आ जाती है, तो उसमें कैपिटल गुड्स की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। uh, उसके बिना हम you know seven percent GDP growth rate नहीं कर पाते। तो ये डेफिनेटली एक सेक्टर है जहाँ पे हम लॉन्ग टर्म बुलिश रहेंगे, जिसमें डिफेंस, पावर, उस तरह के भी सेगमेंट्स आ जाते हैं।
अच्छा, एक स्पेस जिसको आप बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं मिहिर जी, मैं तमाम इंश्योरेंस कंपनियों पे आपकी राय चाहूँगा। इस बार के मूव में इनका बिहेवियर थोड़ा डिफरेंट है। मैक्स लाइफ को देखिए आप, H D F C life को देखिए आप, एस बी आई लाइफ को देखिए, ये अपने करियर के हाईएस्ट क्लस्टर पे ट्रेड कर रहे हैं। आपका व्यू इस वक्त इस स्पेस पे?
देखिए, जैसे मैंने कहा ना, जो सेविंग्स चैनलाइज जो कर रही है जो सेगमेंट्स, उसमें insurance, asset management, wealth management, broking, capital markets link जो स्टॉक्स हैं, उसमें ग्रोथ रेट स्ट्रक्चरली ज्यादा रहेगी क्योंकि सेविंग्स पूल बढ़ते जा रहा है और सेविंग्स पूल जब बढ़ता है तो ये सब सेगमेंट्स हैं जहां पे सेविंग्स को चैनलाइज किया जाता है, वो ग्रोथ रेट अच्छी रहेगी। तो इंश्योरेंस एक डेफिनेटली मैं कहूंगा एक लॉन्ग टर्म कंपाउंडिंग स्टोरी है, क्योंकि उसमें दो तीन तरह के एडवांटेज होते हैं। एक तो जो एग्जिस्टिंग पोर्टफोलियो है वही ऑर्गेनिकली आठ दस बारह परसेंट से बढ़ता रहता है, प्लस उसके ऊपर जो आपके पास आते हैं नए प्रीमियम्स आते हैं और उसके ऊपर रिन्यूएबल्स भी, रिन्यूअल्स भी आते हैं, तो एक you know बहुत ही स्टेबल कंपाउंडिंग स्टोरी बन जाती है। तो इसलिए मैं कहूंगा कि सेविंग्स वाली जो सेगमेंट्स है जिसमें इंश्योरेंस एक इंपॉर्टेंट पार्ट है, we would continue to be positive.
क्या आईटी पर क्या व्यू बन रहा है अब मिहिर जी इस समय, कंसिडरिंग इस हफ्ते बाकी के सारे नंबर्स आ जाएंगे, पिछले हफ्ते टीसीएस के नंबर्स आ गए थे।
सॉरी, आप रिपीट करेंगे क्वेश्चन को?
Large cap IT, large cap IT पर अब क्या व्यू बनेगा?
लार्ज कैप आईटी देखिए, मेरा व्यू स्ट्रक्चरली मैं कहूंगा कि uh, ये moderate risk return almost boring kind of a segment हो गया है, क्योंकि uh, जो कंपनीज हैं ऐसी कोई इनोवेटिव चीज कर नहीं रही हैं। सेवन एट नाइन परसेंट ग्रोथ पे लोग सेटिस्फाइड हैं और ये मैं कहूंगा एक you know good high quality bunch of companies है जहां पे कोई ऐसी कोई बड़ी ग्रोथ एस्पिरेशंस नहीं है। तो डिफेंसिव एक कैरेक्टरिस्टिक बन गया है ये सेगमेंट का। तो जब हमें लगता है कि डोमेस्टिक इकोनॉमी बेटर करेगी तो मेरे ख्याल से ये सेक्टर से ज्यादा बेटर सेक्टर जो हमारे बाकी सब सेगमेंट्स हैं, जैसे हमने बात करी फाइनेंशियल्स हैं या कैपिटल गुड्स, इंफ्रास्ट्रक्चर, कंज्यूमर वो है, वो उसको आउट परफॉर्म करेंगे। मैं कहूंगा आईटी स्ट्रक्चरली अंडर परफॉर्म कर सकता है।
ओके, बहुत बहुत धन्यवाद मिहिर जी हमारे साथ जुड़ने के लिए और आज हमसे बात करने के लिए इन सब टॉपिक्स पर।
डेफिनेटली।
चलिए अब एक काम करते हैं, इस शो को यहाँ समेट लेंगे। आ, कंचन और।